क्या दोस्तों आप भी जानना चाहते हो कि moj app me video kaise बनाया जाता है? क्या आपको पता नहीं है कि moj app me video kaise बनाते हैं? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे मोज एप्लीकेशन में वीडियोस बना सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों मोज एप्लीकेशन में वीडियोस बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर से मोज एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने मोज एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लिया है। उसके बाद दोस्तों आपको मोज एप्लीकेशन को ओपन कर देना है। मोज एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको मोज एप्लीकेशन में अपना अकाउंट बनाना पड़ता है। अगर आपने अभी तक मोज एप्लीकेशन में अपना अकाउंट नहीं बनाया है तो इसके ऊपर मैंने अलग से वीडियो बनाई है, उस वीडियो का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप वो वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, और दोस्तों मोज एप्लीकेशन में अभी आपको मैं बताऊंगा कि वीडियो कैसे बनाते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पर एक प्लस का आइकॉन दिखाई देगा, तो आपको सिंपल से प्लस के आइकॉन के ऊपर क्लिक कर देना है। प्लस के आइकॉन पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और दोस्तों यहाँ पर आपको तीन चार ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलेगा फ्लिप का। ठीक है, तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपका बैक कैमरा स्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको स्पीड का ऑप्शन मिलता है। इस स्पीड के ऑप्शन की मदद से दोस्तों आप अपने वीडियो की स्पीड बढ़ा सकते हो या फिर घटा सकते हो। उसके बाद नीचे टाइमर का ऑप्शन मिलता है, इसकी मदद से दोस्तों आप अपने वीडियो का टाइमर सेट कर सकते हो। और उसके नीचे फ्लैश का ऑप्शन मिलता है। अगर दोस्तों आप अंधेरे में वीडियो शूट करना चाहते हो तो आप इधर फ्लैश का ऑप्शन ऑन करके अपनी वीडियो बना सकते हो। ठीक है, अभी दोस्तों आपको यहाँ पर वीडियो बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको अपना सॉन्ग सिलेक्ट करना पड़ेगा। अभी ऊपर हमें साउंड का ऑप्शन मिलता है तो हम इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। साउंड के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, पहला वाला होगा लाइब्रेरी का और दूसरा वाला ऑप्शन होगा लोकल का। ठीक है दोस्तों, लोकल के ऑप्शन में आपको आपके मोबाइल में जितने भी सॉन्ग है वो सारे वहां पर मिल जाएंगे। और दोस्तों लाइब्रेरी के ऑप्शन में आपको moj app में जितने भी सॉन्ग अवेलेबल होते हैं वो सारे यहाँ पर मिल जाएंगे। अभी हम कोई भी एक सॉन्ग चूज कर लेंगे। अभी समझो मैं ये वाला सॉन्ग रखना चाहता हूँ मेरे वीडियो के ऊपर, तो इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इस सॉन्ग के ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा कैची का, तो आपको इस कैची के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस कैची के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ट्रिम कर देना है कि आपको कितने सेकंड का सॉन्ग चाहिए। अभी मुझे चौदह सेकंड का या पंद्रह सेकंड का सॉन्ग चाहिए तो मैं सिंपल से चौदह या पंद्रह सेकंड का ट्रिम कर दूंगा। ठीक है, अभी यहाँ पर नीचे ट्रिम एंड यूज का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। जब आप ट्रिम एंड यूज के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो थोड़ी सी ये लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद दोस्तों आपका सॉन्ग सिलेक्ट हो जाएगा। जैसे कि आप लोग ऊपर देख सकते हैं अभी हमारे सॉन्ग का नाम भी आ चुका है। सॉन्ग का नाम आने के बाद दोस्तों अभी आपको यहाँ पर एक वीडियो क्रिएट करना पड़ेगा। अभी वीडियो बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा बीच में, ठीक है। तो इस ऑप्शन के ऊपर आपको प्रेस करके रखना है, ठीक है। इस ऑप्शन पे प्रेस करके रखने के बाद ऊपर आपकी लाइन जाएगी, तो आपको देखना है कि आपको कितने सेकंड का video चाहिए। अभी मुझे इतने ही सेकंड का video चाहिए, तो सिंपल से इधर से मुझे मेरा हाथ निकालना पड़ेगा। जैसे ही दोस्तों आप अपने इधर के ऑप्शन से हाथ निकालेंगे तो आपका ऊपर लाइन रुक जाएगा और आपका video उतने सेकंड का ही बन जाएगा, ठीक है। अभी हमारा video बन चुका है उतने सेकंड का ही, ठीक है। video बनने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको इधर चेक मार्क का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। चेक मार्क के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद अभी आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। और दोस्तों ऊपर आपको एक फिल्टर का ऑप्शन मिलेगा। इस फिल्टर के ऑप्शन की मदद से दोस्तों आप अपने video में ढेर सारे फिल्टर लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों उसके नीचे आपको इफेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इफेक्ट के ऑप्शन में दोस्तों आपको अपने फेस कैम का इफेक्ट कौन सा चाहिए वो चूज कर लेंगे, ठीक है। अभी इसे हम कैंसिल कर देंगे। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको कुछ ऑप्शन और मिलते हैं, ठीक है। पहला ऑप्शन आपको मिलेगा साउंड का। अगर दोस्तों आपने स्टार्टिंग में video का साउंड सिलेक्ट नहीं किया है तो आप यहाँ से भी video का साउंड सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर स्पीड का ऑप्शन मिलेगा। स्पीड के ऑप्शन में आपको स्लो मोशन मिलेगा, फास्ट मोशन मिलेगा और रिवर्स मोशन भी मिलेगा। तो आप यहाँ से फास्ट मोशन video बना सकते हैं, स्लो मोशन video बना सकते हैं। अभी समझो मैं यहाँ पर स्लो मोशन video बनाना चाहता हूँ, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये वाली जो आपकी video की क्लिप है वो आगे लानी पड़ेगी पूरी तरह से, और इधर स्लो मोशन का जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको प्रेस करके रखना है। प्रेस करके रखने के बाद दोस्तों ऊपर आप लोग देख सकते हैं आपके video में स्लो मोशन सिलेक्ट होना स्टार्ट हो चुका है। स्लो मोशन लगने के बाद दोस्तों आपको इधर चेक मार्क का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल से आपको इस चेक मार्क के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। चेक मार्क के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपका स्लो मोशन में video आ जाएगा। और आपको इधर और एक ऑप्शन मिलता है टेक्स्ट का, ठीक है। तो इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। टेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर कोई भी कैप्शन लिख सकते हैं, ठीक है। कैप्शन लिखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पर नीचे टी का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। टी के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद अभी अपना कैप्शन लिख देना है, जैसे कि हमने यहाँ पर लिख दिया है न्यू video, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे फॉन्ट का एक ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। फॉन्ट के ऊपर क्लिक कर देने के बाद अभी हम हमारे कैप्शन का फॉन्ट चेंज कर देंगे, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने हमारे कैप्शन का फॉन्ट भी चेंज कर दिया है। उसके बाद इधर साइड में आपको फिल्टर मिलता है। इस फिल्टर में दोस्तों आप अपने टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हैं या फिर बैकग्राउंड का कलर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बैकग्राउंड का एक ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपने बैकग्राउंड का कलर भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमारा कितना अच्छा बैकग्राउंड लग चुका है और हमारे video का टेक्स्ट भी चेंज हो चुका है, ठीक है। अभी दोस्तों अभी हमारा टेक्स्ट और कैप्शन तैयार हो चुका है। तो आपको क्या करना है, ऊपर आपको एक चेक मार्क ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। चेक मार्क के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आप अपने इस टेक्स्ट को कितना रखना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अभी हम ऐसा रखना चाहते हैं हमारा टेक्स्ट, तो इधर हम सेट कर देंगे, ठीक है। सेट करने के बाद दोस्तों नीचे आपको और एक चेक मार्क ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। चेक मार्क के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमारा video कितना अच्छा दिख रहा है, ठीक है। और हमने टेक्स्ट भी यहाँ पर डाल दिया है। दोस्तों ये सब डालने के बाद इधर आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद थोड़ी सी ये लोडिंग लेगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं।
अभी आपकी इस वीडियो की लोडिंग जब तक खत्म नहीं होती तब तक आपको वेट करना ही पड़ेगा, ठीक है। अभी दोस्तों हमारे इस वीडियो की लोडिंग खत्म हो चुकी है। वीडियो की लोडिंग खत्म होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपको अभी अपने वीडियो का कवर सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इधर आपको वीडियो के नीचे सिलेक्ट कवर का एक ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इस सिलेक्ट कवर के ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा अपना कवर सिलेक्ट करने का, ठीक है। तो आपको अपने वीडियो में से ही कवर सिलेक्ट करना पड़ता है। इधर जो ये लाइन है इसको आपको जो भी कवर देना है उसके ऊपर ले जाना है। अभी हम यहाँ पर लेके आएंगे। यहाँ पर लेके आने के बाद अभी आप लोग देख सकते हैं अभी हमारे वीडियो का कवर चेंज हो चुका है, ठीक है। कवर चेंज होने के बाद दोस्तों नीचे आपको चेक मार्क का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस चेक मार्क के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपका कवर सिलेक्ट हो जाएगा वीडियो का, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको राइट कर देना है हैशटैग और अपने फ्रेंड को भी मेंशन कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मिलेंगे, अलाउ कमेंट का, शेयरिंग का, अलाउ डुएट का और सेव डिवाइस का। अगर आप इस वीडियो को किसी और को सेव करने नहीं देना चाहते हैं तो सिंपल से आगे वाले बटन पे क्लिक करके इसे ऑफ कर देंगे। अगर आप इस वीडियो पे किसी का कमेंट नहीं चाहते हैं तो आगे वाले बटन पे क्लिक करके इसे ऑफ कर देंगे, ठीक है। अगर आप शेयरिंग को भी अलाउ नहीं करते तो इसके आगे वाले बटन पे क्लिक करके आप इसे शेयरिंग को भी डिसअलाउ कर सकते हैं। इतना सब करने के बाद दोस्तों आपको नीचे दो ऑप्शन मिलते हैं। पहला वाला ऑप्शन है ड्राफ्ट वीडियो का और दूसरा वाला ऑप्शन है पोस्ट का। अगर आप ड्राफ्ट वीडियो में सेव करेंगे तो आपको फ्यूचर में इसे अपलोड करना होगा, ठीक है। और दोस्तों दूसरा ऑप्शन आपको मिलेगा पोस्ट का। अगर आपने पोस्ट के ऊपर क्लिक कर दिया तो दोस्तों आपका ये वीडियो पोस्ट हो जाएगा, ठीक है। वीडियो पोस्ट होने के बाद ये पब्लिक हो जाएगा। अभी दोस्तों आपका वीडियो तो बन चुका है, लेकिन आपके ऊपर अभी ये डिपेंड है कि आप अपने वीडियो को ड्राफ्ट में सेव करना चाहते हैं या फिर पोस्ट करना चाहते हैं पब्लिक में। अभी दोस्तों मैं पोस्ट में नहीं सेव करना चाहता, मैं सिंपल से ड्राफ्ट के ऊपर क्लिक करके ड्राफ्ट में सेव कर दूंगा, क्योंकि मैंने आपको सिर्फ इतना बताने के लिए वीडियो क्रिएट किया था कि आप moj app me video kaise bana सकते हैं। तो दोस्तों हम सिंपल से ड्राफ्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे। ड्राफ्ट के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपको क्या करना है, इधर आपको एक पर्सन का आइकॉन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। पर्सन के आइकॉन के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमारा वीडियो क्रिएट हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने मोज एप्लीकेशन में वीडियो बना सकते हो।